हेलो दोस्तो आज हम रिव्यू कर रहे हैं बिक फन का इलेक्टरिक कीबोर्ड जिसका मॉडल नमबर है मैं आपको दिखा देता हूँ GY430 A1 और जिसकी कीमत 700 रुपे है ये ओनलाइन 690 रुपे का मिल रहा है जिसे मैंने रिटेल में 700 रुपे का लिया है तो ये एक इलेक्टरोनिक कीबोर्ड है जो बच्चो और किट्स में सबसे ज्यादा बिकने वाले टॉइस में से एक है मैं इसमें आपको बताऊंगा कि ये आपके बच्चे के लिए अच्छा रहेगा और किस प्रकार helpful रहेगा ये मेरी बती जी के लिए लिया गया है और आप इसमें देख पाएंगे कि इसमें 37 कीज हैं, 8 टोन्स हैं, 8 रिदम्स हैं, 4 परक्यूशन्स हैं, 6 डेमोज हैं, वॉल्यूम कंट्रोल, टेम्पो कंट्रोल, एनिमल सॉंग, एफेक्ट, सॉंग रिकॉर्ट, सॉंग प्ले तो इस तरी ये सारे फीचर इसमें दिये गए हैं, जब आपका बच्चा इसको यूज करेगा, तो उसके माइन में ये सब चीजे वो सीख पाएगा, और उसके ब्रेन को एक अच्छा पुश मिलेगा, जिससे कि उसकी सोचने समझने की और याद करने की शमता बढ़ेगी, और वो एक बहुती माइनर लेवल पे एक टेक्निकली एक बच्चा साउंड होगा, और इससे उसके दिमाग में भी एक अच्छा सा पॉजिटिव वाइपस आएंगी, 37 कीस के बारे में जानेगा, 8 टोन्स के बारे में जानेगा, अलग-अलग टोन्स के बारे में जाएगा, डेमोस करना सीखेगा, वॉल्यूम को कम ज्यादा करना सीखेगा, जिसमें वो अपना टीवी का रिमोट या और किसी डिजिटल रिमोट के बारे में भी जान पाएगा, कई अंग्रेजी शब्दों का भी उसको इसमें ज्यान हो जाएगा, जब वो इन चीजों को जानेगा, औ थोड़ी सी प्राप्लम भी हो, और उसे समझी ना है, उसने लिया क्या है, तो आप देख लीजिए, दोस्तो, बॉक्स कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है, माइक्रोफोन इंक्लूडेड है, मतलब आप माइक में इसके सांद गाना भी का सकते हैं, तो बॉक्स कुछ इस इंडिया है, और यह साई मार्का दिया गया है, स्टेंडर्डाइस साइन होता है, और बैच नमबर भी आप पढ़ सकते हैं, कि बैच नमबर कौन सा है, और पीछे और कोई खास इंफॉर्मेशन नहीं दीए, यह मैं इसको अब एकदम से अन्बोक्सिंग करके आपको दिख अब प्लक नहीं किया है, बस यह अभी दिखाने के लिए ही रखा गया है, कि यह किस परकार दिखाई देता है, आप देख लीजे कितने परकार किसमें बटन है, और कितना यह आपके किट को हेल्फुल कर सकता है, उसके ब्रेन में और भी अच्छा इसको पॉजिटिविटी मिलेगी, अगर वो इस चीज के दिखाई गार एक तरीके से उसका एक म्यूजिक सब्जेक्ट की तरह ही होगा, जिस परकार से बच्चा पेंटिंग को लेता है, जिसका फुटबॉल या किर्केट को लेता है, तो जो बच्चे इंडोर में रहकर अपना कुछ अच्छा वक् आपको बता रहा हूँ कि एक इस परकार के बटन है, दो स्पीकर दिये गए है, यहाँ, एक यहाँ दिया गया है, यह कीबोर्ड ही है, बैक साइड में बिकाऊंगा, यह इसमें एक माइक भी दिया गया है, और इसमें कुछ नहीं दिया गया है, जो देखिए, मेड इन मैं इसको आपको connect करके भी दिखाऊंगा कि यह किस प्रकार से चलता है दोस्तों इसको connect कर दिया गया है यह आप देख पाएंगे कि एक जो normal normal आपका charger होता है उसको यहाँ पर connect करना है साथ ही जो माइक की लीड है उसको बगल में आप connect कर सकते हैं यह देखे बहुत ही आसानी तरीके से बस दो यह option है यह आपका माइक है इसमें आपको जबोल सकते हैं आप देख पारे होंगे कि किस प्रकार से इसकी अवाज भी गुंज रही है यहां से यह on कर ऐसे करेंगे तो बंद हो जाता है रहा से करेंगे प्रेस करेंगे तो ओन हो जाता है यहां से यह keyboard है काफी अच्छी quality है और इसको कम करना चाहें इसकी आवाज को और कम किया जा सकता है यह देखे कितनी कम आवाज में इसको चलाया जा रहा है और तेज करना चाहें तो बहुत ज़्यादा भी हो जाती है देखिए इसको कमी कर देते हैं क्योंकि वीडियो बना रहे हैं है यह देखिए डेमो वन है यह यह डेमो टू है डेमो टू है डेमो थ्री है देखिए किस प्रकार से इसको और यहां से स्टॉप भी किया जा सकते हैं मतलब मैंने आपको गाना गा के भी दिखाया इस माइक में और आप अगर यह अपने बच्चे के लिए खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं यह बहुत ही अच्छा प्रॉडक्ट है मैंने सारे पॉइंट्स इसमें कवर कर लिये हैं और यह एक मस्ट प्रॉडक्ट है जो किट्स चाहते हैं कि उनके पास हो वो म्यूजिक का है उसमें रिकॉर्डिंग करें यहां पर रिकॉर्डिंग का भी है जब वो कुछ चीच ऐस ब्यूजिक करते हैं और इसको रिकॉर्ड भी कर सकते हैं उसे प्ले भी कर सकते हैं तो ऐसे नॉर्मल यूजेज यह एक बच्चे के लिए बहुत अच्छा प्रॉडक्ट है 700 रुपे का है किसी भी रिटेल शॉप में लिया जा सकता है और 9 690 रुपे का मिल रहा है पांच म कैसा है मेरी यह रेटिंग 4.8 आज के लिए तना ही दोस्तों धन्यावाद